ॐ श्री गणेशाय नमः। ॐ श्री गुरुवे नमः। ॐ नमः शिवाय। श्रीनर्मदाकवचं Shri Bhavani Tantra. श्री पार्वती उवाच। ॐ लोकसाक्षी जगन्नाथ संसारार्णवतारणं नर्मदा कवचं ब्रूहि सर्वसिद्धिकरं सदा। श्री शिव उवाच। साधु ते प्रभूतायै त्वां त्रिषु लोकेषु दुर्लभं नर्मदा कवचं देवी सर्वरक्षाकरं परं। नर्मदा कवचस्यास्य महेशस्तु ऋषि स्मृतः। छन्दो विराट सुविज्ञेयो विनियोगश्चतुर्विधे। विनियोगः। ॐ अस्य श्रीनर्मदाकवचस्य महेश्वर ऋषिः विराट छन्दः नर्मदा देवता ह्रां बीजं नमः शक्तिः नर्मदायै कीलकं मोक्षार्थे जपे विनियोगः। अथ करन्यासः। ॐ ह्रां अङ्गुष्ठाभ्यां नमः। ॐ ह्रीं तर्जनीभ्यां नमः। ॐ ह्रूं मध्यमाभ्यां नमः। ॐ ह्रैं अनामिकाभ्यां नमः। ॐ ह्रौं कनिष्ठिकाभ्यां नमः। ॐ ह्रः करतलकरपृष्ठाभ्यां नमः। अथ हृदयादिन्यासः। ॐ ह्रां हृदयाय नमः। ॐ ह्रीं शिरसे स्वाहा। ॐ ह्रूं शिखायै वषट्। ॐ ह्रैं कवचाय हुं। ॐ ह्रौं नेत्रत्रयाय वषट्। ॐ ह्रः अस्त्राय फट्। ॐ भूर्भुवस्वरों इति दिग्बन्धः। अथ ध्यानम्। ॐ नर्मदायै नमः। प्रातर्नर्मदायै नमो निशि। नमस्ते नर्मद देवी। नमस्ते नर्मदे देवी त्राहि मां भवसागरात्। आदौ खण्डे त्रिभुवन विवरे कल्पदासा कुमारी। मध्याह्ने शुद्धरेवा वहति सुरनदी वेदकण्ठोपकण्ठैः। श्रीकण्ठे कन्यारूपा ललित शिव जटाशंकरी ब्रह्म शान्तिः। सा देवी वेदगंगा ऋषिकुलतरिणी नर्मदा मां पुनातु। इति ध्यात्वाष्टोत्तरशतवारं मूलमन्त्रं जपेत्। ॐ ह्रां ह्रीं ह्रूं ह्रैं ह्रौं ह्रः नर्मदायै नमः। ॐ ह्रां ह्रीं ह्रूं ह्रैं ह्रौं ह्रः नर्मदायै नमः। ॐ रुद्रदेहाय विद्महे मेकलकन्यकाय धीमहि तन्नो रेवा प्रचोदयात्। ॐ रुद्रदेहाय विद्महे मेकलकन्यकाय धीमहि तन्नो रेवा प्रचोदयात्। ॐ नर्मदाय नमः साहं। ॐ ह्रीं श्रीं नर्मदायै स्वाहा। ॐ ह्रीं श्रीं नर्मदायै स्वाहा। अथ कवचम्। ॐ पूर्वे तु नर्मदा पातु आग्नेयां गिरिकन्यका, दक्षिणे चन्द्रतनया नैऋत्यां मेकलात्मजा, रेवा तु पश्चिमे पातु वायव्यै हरवल्लभा, उत्तरे मेरुतनया ईशान्यै चतुरङ्गिनी, ऊर्ध्वं सोमोद्भवा पातु अधो गिरिवरात्मजा, गिरिजा पातु मे शिरसि मस्तके शैलवासिनी, ऊर्ध्वगा नासिकां पातु भ्रीकुटी जलवाहिनी, कर्णयोः कामदा पातु कपाले चामरेश्वरी, नेत्रे मंदाकिनी रक्षेत् पवित्रा चाधरोष्टके, दशनान् केशवी रक्षेत् जिह्वां मे वाग्विलासिनी, चिबुके पंकजाक्षी च घण्टिका धनवर्धिनी, पुत्रदा बाहुमूले च ईश्वरी बाहुयुग्मके, अङ्गुलीः कामदा पातु चोदरे जगदम्बिका, हृदयं च महालक्ष्मी कटितटे वराश्रमा, मोहिनी जङ्घयोः पातु जठरे च उरः स्थले, सहजा पादयोः पातु मन्दला पादपृष्ठके, धाराधरी धनं रक्षेत् पशून्मे भुवनेश्वरी। बुद्धि मे मदना पातु मनस्विनी मनो मम। आभरणे अंबिका पातु वस्तिं मे जगदीश्वरी। वाचां मे कौतकी रक्षेत् कौमारी च कुमारके। जले श्रीयन्त्रणे पातु मन्त्रणे मनमोहिनी। तन्त्रणे कुरु गर्भां च मोहने मदनावली। अस्तंभे वै स्तंभिनी रक्षेद्विश्रेष्ठा सृष्टिगामिनी। श्रेष्ठा चौरे सदा रक्षेत् विद्वेषे वृष्टिधारिणी। राजद्वारे महामाया मोहिनी शत्रुसंगमे। क्षोभणी पातु संग्रामे उद्भटे भटमर्दिनी। मोहिनी मदने पातु क्रीडायां च विलासिनी। शयने पातु बिम्बोष्ठी निद्रायां जगवन्दिता। पूजायां सततं रक्षेत् बलावद् ब्रह्मचारिणी। विद्यायां शारदा पातु वार्तायां च कुलेश्वरी। श्रियं मे श्रीधरी पातु दिशायां विदिशा तथा। सर्वदा सर्वभावेन रक्षेद्वै परमेश्वरी। फलश्रुति। इतीदं कवचं गुह्यं कस्यचिन्न प्रकाशितं। सम्प्रत्येव मया प्रोक्तं नर्मदा कवचं यदि ये पठन्ति महाप्राज्ञास्त्रिकालं नर्मदातटे ते लभन्ते परं स्थानं यत्सुरैरपि दुर्लभं। गुह्याद् गुह्यतरं देवी रेवायाः कवचं शुभं। धनदं मोक्षदं ज्ञानं स बुद्धिम् अचलां श्रियं। महापुण्यात्मका लोके भवन्ति कवचात्मके। एकादश्यां निराहारो व्रतस्थो एकादश्यां निराहारो व्रतस्थो नर्मदातटे सायाह्ने योगसिद्धिः स्यात् मनः श्रेष्ठार्धरात्रके। सप्तावृत्तिं पठेद् विदान् ज्ञानोदयं समालभेत्। भौमार्के रविवारे तु अर्धरात्रे चतुष्पथे। सप्तावृत्तिं पठेद् देवी स लभेद् बलकामकं। प्रभाते ज्ञानसम्पत्ति मध्याह्ने शत्रुसङ्कटे। शतावृत्ति विशेषेण मासम् एकं च लभ्यते। शत्रुभीते राजभङ्गे अश्वत्थे नर्मदातटे आवृत्ति पाठेन संस्थितिर्वै भविष्यति। नान्या देवी नान्या देवी नान्या देवी महीतले न नर्मदा समा पुण्या वसुधायां वरानने। यं यं वाञ्छयति कामं यः पठेत् कवचं शुभं तं तं प्राप्नोति वै सर्वं नर्मदायाः प्रसादतः। इति श्री भवानी तंत्रे हर गौरी संवादे श्री नर्मदा कवचं संपूर्णम्। माता नर्मदा का यह कवच यहाँ पर पूरा 26 श्लोक में है। प्रारंभ में यहाँ पर जो श्लोक संख्या 1, 2, 3 आदि दी गई है, पार्वती उवाच, श्री शिव उवाच, यह पूर्व पीठिका का भाग है। इसके बाद यहाँ पर विनियोग दिया गया है। विनियोग में यहाँ पर ऋषि, छंद, देवता, बीज मंत्र, शक्ति मंत्र, कीलक मंत्र आदि दिया गया है। इसके बाद करन्यास है। करन्यास और हृदय आदि न्यास ह्राम, ह्रीम, ह्रूम, ह्रैम आदि से की गई है। दिग्बंधन के लिए भी कहा गया है ओम भूर्भुवः स्व से करना है, इस मंत्र से दिग्बंधन कर ले। यहाँ ध्यानम दी गई है, माता नर्मदा का ध्यान मंत्र है। ध्यान करने के बाद कुछ यहाँ मंत्र दिए गए हैं और प्रथम लाइन में देखें, इति ध्यात्वा अष्टोत्तर शतवारम मूल मंत्रम जपेत। कहा गया है कि माता का ध्यान करने के बाद 108 बार उनका मूल मंत्र का जप करना चाहिए। तो यहाँ पर तीन मंत्र है, एक ओम ह्राम ह्रीम ह्रूम ह्रैम से है, एक नर्मदा गायत्री मंत्र है ओम रुद्र देहाय, और एक अन्य मंत्र है ओम नर्मदाय नमः, और एक ओम ह्रीम श्रीम नर्मदाय स्वाहा। तो इसमें से कोई भी एक मंत्र का आप जप कर सकते हैं। 108 बार मंत्र का जप कर ले। पूजा आदि करने के बाद मंत्र जप। मंत्र जप के बाद आपका जो मुख्य कवच है, यहाँ पुनः श्लोक संख्या 1 से अलग से नंबरिंग की गई है, तो यहाँ श्लोक संख्या 1 से प्रारंभ होता है। ओम पूर्वे तु नर्मदा पातु आग्नेयाम गिरी कन्या का, यहाँ से प्रारंभ होकर श्लोक संख्या 16 तक, 1 से 16 तक, सर्वदा सर्वभावेन रक्षेद्वय परमेश्वरी, बस इसी 16 श्लोक की बार बार आवृत्ति करनी है। अगर आप एक बार के पूजा में 7, 11, 21, 51 बार कवच का पाठ करना चाहते हैं तो केवल इन्हीं 16 श्लोक की आवृत्ति करें। फल श्रुति अंत में एक बार पढ़ लेते हैं। फल श्रुति में कुछ श्लोक यहाँ देखते हैं।
श्लोक संख्या 19, धनदम मोक्षदम ज्ञानम सबुद्धिम अचलाम श्रियम। यह धन देने वाला है, मोक्ष देने वाला है, ज्ञान देने वाला है, सबुद्धि और बुद्धि के साथ अचल यानी बहुत ही ज़्यादा श्री, धन, संपत्ति, सुख आदि देने वाला है। श्लोक संख्या 20 में कहा गया है, एकादश्याम निराहारो व्रत अस्थो, व्रत अस्थो शब्द ठीक है, व्रत नर्मदा के तट पर एकादशी को निराहार रह के व्रत करना है, संध्या समय में पाठ करना है। श्लोक संख्या 21, सप्तावृत्तिम, 7 बार पाठ करने को कहा गया है, तो उसी 1 से 16 श्लोक की आवृत्ति होगी। 7 बार आवृत्ति करने को कहा गया है, तो ज्ञानोदयम समालभेत, ज्ञान का उदय होता है। श्लोक संख्या 22 में देखें, भौमार के रविवारे, भौम यानी मंगलवार, रविवार, अर्धरात्रि आधी रात में चतुष्पथ चौराहे पर पाठ करने को कहा गया है। सप्तावृत्तिम पठेद देवी स लभेद बल कामकम, तो उसे शक्ति आदि प्राप्त होती है। श्लोक संख्या 23, प्रभाते ज्ञान संपत्ति, प्रभाते यानी प्रातःकाल सुबह में जब पाठ करते हैं तो ज्ञान मिलता है, संपत्ति मिलती है। मध्याह्ने शत्रु संकटे, दोपहर में इसका पाठ करने से शत्रु पे संकट होता है, यानी हम शत्रु पे विजय प्राप्त आदि कर सकते हैं, शत्रु को नियंत्रित कर सकते हैं। शतावृत्ति विशेषेण मासम एकम च लभ्यते, शतावृत्ति 100 आवृत्ति के लिए कहा गया है एक मास में। श्लोक संख्या 24, शत्रु भीते राजभंगे अश्वत्थे नर्मदा तटे, नर्मदा के तट पर अश्वत्थ यानी पीपल के वृक्ष के नीचे इसका पाठ आदि करने को कहा गया है। सहस्रावृत्ति 1000 पाठ करने को कहा गया है। श्लोक संख्या 26, यम यम वांछयति कामम यह पठेत कवचम शुभम तम तम प्राप्नोति वै सर्वम नर्मदायाः प्रसादतः। यानी जिस जिस चीज़ की कामना लेकर के आप पाठ करेंगे वह वह कामनाओं की पूर्ति होती है। यानी सभी लोगों की अलग अलग इच्छाएं होती है, सभी लोग की अलग अलग मनोकामना होती है। तो विनियोग के समय मनोकामना को बोल करके स्पष्ट रूप से कवच का पाठ करना चाहिए। यहाँ मंत्र आदि भी है, ध्यान भी है। इसकी पीडीएफ की फाइल की लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के माध्यम से दे दी गई है, आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। धन्यवाद।